बहा भी दे, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, पर एक हद के बाद हमें ये रियलाइज होता है कि हम गलत थे, तो हमें ऐसे लीकेजिस का पता करना है और उनको ठीक करना है, पैसों की एनरजी को अबंडन्स में अट्रेक्ट करने के लिए, इस दुख में डीटेल में बहुत सार टेकनीकज बताई गई हैं, जिम में से कुछ है, नमबर वन, अपनी फाइनेशियल सिच्वेशन को अनिलाइज करें, इस एकसरसाइज में आपको अपनी इंकम और एक्सपेंसेश को अनिलाइज करना है, यानि आप कितना कमा रही हैं और कितना खर्च कर रही हैं, आपको अ अपना financial goal set करने में मदद करेगा आपको अपने income और expenses के हिसाब से एक goal set करना है ताकि आप अपने finances को manage कर सके नमबर 3, money को manage करें इस exercise में आपको अपने पैसों को manage करना सिखाया जाएगा आपको अपने expenses को control करने के लिए एक budget बनाना होगा और अपने income और expenses को track करना होगा नमबर 4, positive mindset cultivate करें ये exercise आपको एक positive mindset cultivate करने में मदद करेगी आपको अपने beliefs और thoughts को change करना होगा ताकि आप financial success और abundance को attract कर सके पॉजिटिव mindset यानि धन के प्रती हमेशा सकारात मग सोच नमबर 5, gratitude practice करें इस exercise में आपको एक अपने को अपने सीटिव में बनाना होगा फ्रती बनानाा होगा